नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सर्वाधिक टीकाकरण वाले राज्य की टॉप फोर सूची में शामिल हुआ Bihar. आज जारी हो सकती है Kovid की नई गाइडलाइन। Bihar में इस बार मिल रहे हैं विदेशी वेरिएंट। एक Bihar Police Fireman परीक्षा 2021 का Schedule घोषित, फिर पिछड़ सकता है Bihar विश्वविद्यालय। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज जारी हो सकती है Kovid की नई गाइडलाइन। Bihar में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी है। हर दिन आ रहे मामलों में तो थोड़ी स्थिरता देखी गई है, लेकिन एक्टिव केसेस भी अब कम होते जा रहे हैं, जिसके बाद ही लोगों को अब कोरोना के रोकथाम को लेकर जारी प्रतिबंधों पर थोड़ी राहत की उम्मीद है, जिस पर आज कोई फैसला आने की उम्मीद जताई जा रही है। जैसा कि आपको पता ही है कि क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक के बाद पांच जनवरी से इक्कीस जनवरी तक गाइडलाइन जारी की गई थी। इसके तहत शिक्षण संस्थान, मंदिर और मॉल समेत कई चीजों पर सरकार ने सख्ती दिखाई और सभी को पूर्ण रूप से बंद कर दिए गए हैं। इस गाइडलाइन की समय सीमा कल यानी कि इक्कीस जनवरी को खत्म हो रही है। ऐसे में राज्य में कोरोना के मामलों और स्थिति को देखते हुए आज गाइडलाइन को लेकर बैठक हो सकती है। सर्वाधिक टीकाकरण वाले राज्य की टॉप फोर सूची में शामिल हुआ Bihar. देश भर में अभी कोरोना की तीसरी लहर देखने को मिल रही है, जिसके तहत ही अब Bihar सरकार टीकाकरण पर जोर देने का काम कर रही है। इन सबके बीच Bihar से एक अच्छी खबर सामने आई है, जिसके तहत Bihar का नाम उन राज्यों की सूची में शामिल हो गया है जहां पर सर्वाधिक टीकाकरण हुआ है। इसको लेकर स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने स्वास्थ्य विभाग को बधाई दी है। साथ ही कहा है कि कोरोना टीकाकरण के मामले में Bihar ने बेहतर परफॉर्म किया है। राष्ट्रीय स्तर पर Bihar टॉप पांच राज्यों में शामिल है। राज्य के अंदर अब तक ग्यारह करोड़ टीके का डोज दिया जा चुका है। ये सब कुछ स्वास्थ्य विभाग के बेहतर प्रबंधन और राज्यवासियों की सहभागिता और जागरूकता से ही संभव हो पाया है। जमीन सर्वे से जुड़े अधिकारी और अमीनों का होगा एड्रेस वेरिफिकेशन। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग अपने लापता अधिकारियों को लेकर इन दिनों परेशान है। यही वजह है कि विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह ने बंदोबस्त पदाधिकारी की वर्चुअल मीटिंग के दौरान ये ऐलान कर दिया कि अगर अधिकारियों और कर्मचारियों का पता सही नहीं पाया गया तो उन्हें वेतन भी नहीं मिलेगा। यानी कि अब साफ है कि Bihar में जमीन सर्वे से जुड़े अधिकारियों और अमीनों का एड्रेस वेरिफिकेशन कराया जाएगा। अगर उनकी तरफ से दिया गया पता गलत निकला तो केस भी दर्ज होगा और साथ ही साथ विभागीय कार्रवाई भी होगी। अपर मुख्य सचिव का कहना है कि इन्हीं सब कारणों के कारण Bihar में जमीन सर्वे का काम बेहद सुस्त गति से चल रहा है। इसलिए अब ये जरूरी है कि बंदोबस्त पदाधिकारी लगातार शिविरों का भ्रमण करें और सर्वे कर्मियों के कार्यों की समीक्षा करें। इसमें कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। Bihar Police Fireman परीक्षा 2021 का Schedule घोषित। Central selection board of constable Bihar ने Bihar Police Fireman परीक्षा 2021 का Schedule जारी कर दिया है। वो कैंडिडेट जिन्होंने परीक्षा के लिए आवेदन किया है वो सीएसबीसी की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर इस संबंध में नोटिस को देख सकते हैं। नोटिस में दी गई जानकारी के अनुसार सीएसबीसी Bihar Police Fireman परीक्षा 2021 का आयोजन 27 मार्च दो 22 के दिन किया जाएगा। सीएसबीसी Bihar के फायरमैन पदों पर सिलेक्ट होने के लिए कैंडिडेट्स को दो चरणों की परीक्षा पास करनी होगी। दोनों चरण पास कर लेने वाले कैंडिडेट्स का सिलेक्शन ही फाइनल माना जाएगा। शीतलहर से 24 जनवरी के बाद ही मिल सकती है राहत, उससे पहले कोई उम्मीद नहीं। Bihar में शीतलहर का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। आलम कुछ यूं है कि बीते कई दिनों से बिहारवासी धूप निकलने का बस इंतजार ही कर रहे हैं, लेकिन धूप के दर्शन उन्हें नहीं हो रहे हैं। हालांकि अभी लोगों को ठंड से राहत मिलने की उम्मीद भी नहीं है, क्योंकि मौसम विभाग की तरफ से ठंड से राहत नहीं मिलने का पूर्वानुमान जारी कर दिया गया है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो जनवरी महीने की सर्दी Bihar के लोगों को अभी और ज्यादा सताने वाली है। बर्फीली हवाओं के कारण Bihar शीतलहर की चपेट में है और मौसम विभाग ने 24 जनवरी के बाद ही इसमें कोई राहत मिलने की उम्मीद जताई है। पटना समेत राज्य के 10 जिलों में पारा सामान्य से काफी नीचे जा चुका है और इसी कारण यहां cold डे कंडीशन बना हुआ है, यानी कि मौसम के इस मिजाज में अगले तीन चार दिन राहत के आसार नहीं है। Bihar के इतने निजी अस्पतालों में गरीब कोरोना मरीजों का मुफ्त होगा इलाज। Bihar में कोरोना संक्रमण ने हर दिन Bihar में कोरोना संक्रमण हर दिन के साथ नया रिकॉर्ड कायम कर रहा है, जिसके बाद से कई लोगों के इसके चपेट में आने की खबर भी सामने आई है। हालांकि Bihar की ऐसी जनता जो आर्थिक रूप से मजबूत है, उनके लिए तो कोरोना का इलाज करवाना संभव है, लेकिन गरीब तबके के लोगों के सामने आफत का पहाड़ टूट पड़ा है। इसी को ध्यान में रखते हुए ही Bihar सरकार ने Bihar के गरीब कोरोना मरीजों का मुफ्त में इलाज करने की बात कही है। इसको लेकर Bihar के छप्पन निजी अस्पतालों में काम शुरू करवा दिया गया है। हालांकि राज्य के सभी सरकारी चिकित्सा महाविद्यालय और अस्पतालों में सभी कोरोना मरीजों का मुफ्त इलाज पहले से किया जा रहा है। इसको लेकर Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के ने आयुष्मान कार्डधारी लोगों के लिए निजी अस्पतालों की सूची जारी की है। Patna High Court ने Bihar Police पर की टिप्पणी। Bihar में शराबबंदी कानून कहने को लागू है, लेकिन इसकी सच्चाई क्या है ये आपको हर दिन मीडिया में आ रही खबरों से समझ आ रहा होगा। लेकिन सवाल यह है कि जब Bihar में संपूर्ण शराबबंदी कानून लागू है तो कैसे भारी संख्या में शराब पीने वाले सामने आ रहे हैं और शराब की बिक्री भी धड़ल्ले से कैसे हो रही है। इसको लेकर ही Patna High Court ने Bihar Police को खूब खरी खोटी सुनाई है। Patna High Court ने पुलिस की कार्यशैली पर नाराजगी व्यक्त करते हुए साफ कहा है कि कोर्ट ये क्यों ना माने कि शराब तस्करी के माफिया और पुलिस के बीच मिलीभगत है, जिसके बाद ही न्यायाधीश संदीप कुमार की एकल पीठ ने गंगाराम की अग्रिम जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए उत्पाद आयुक्त सह आईजी से जवाब तलब किया है। उम्मीद है कि मामले की अगली सुनवाई एक हफ्ते के अंदर हो जाएगी। Bihar में इस बार मिल रहे हैं विदेशी वेरिएंट, एक और बात ने स्वास्थ्य विभाग की बढ़ाई चिंता। Bihar में कोरोना के मामलों में जारी उतार चढ़ाव के बीच जीनोम सीक्वेंसिंग की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इससे पता चला है कि Bihar में Kovid की तीसरी यानी कि मौजूदा लहर के कारण Omicrone वेरिएंट है। आईजीआईएमएस की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार यहां कोरोना संक्रमण के सैंपल में Omicrone के B A point two strain की पहचान की गई है। Omicrone वेरिएंट का ये strain Australia, Canada, Singapore, Denmark में ज्यादा मिले हैं। पिछली बार 40 सैंपल की जांच भी हुई, जिसमें सभी में Omicrone की पुष्टि हुई। इससे पहले वाले बैच में कुछ सैंपल डेल्टा के भी मिले थे। अब तक B A point one strain Maharashtra, Tamil Nadu और पश्चिम बंगाल में मिले हैं। Omicrone के B A point two strain Bihar में सबसे अधिक मिला है। विशेषज्ञों की माने तो B A point two strain का तेजी से प्रसार होता है, हालांकि ये कम खतरनाक है।
Japan की तर्ज पर Bihar में मालगाड़ियां भी link diagram से चलेंगी। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। Japan की तर्ज पर पूर्व मध्य रेलवे की मालगाड़ियां अब link diagram पर चलने वाली है, जिससे कि अब यात्री ट्रेनों के साथ मालगाड़ियों का परिचालन भी 100 किलोमीटर की रफ्तार में चलाने के लिए टाइम टेबल बनाया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार सोनपुर, समस्तीपुर समेत अन्य मंडलों में चलने वाली मालगाड़ियों को भी इस link diagram से जोड़ने का काम शुरू किया जा रहा है। इसको लेकर Japan में चलने वाली मालगाड़ी परिचालन के link diagram की तकनीक सीख कर वापस आए सोनपुर और समस्तीपुर मंडल के सीनियर डीओएम ने इस तकनीक का प्रयोग अपने अपने मंडल में शुरू कर दिया है। इसको लेकर सीनियर डीओएम ने बताया है कि भारत में मालगाड़ियों से भारी सामान जैसे कोयला, भवन निर्माण सामग्री आदि की ढुलाई होती है। ऐसे में link diagram से मालगाड़ियों के परिचालन में थोड़ी परेशानी आ रही है, लेकिन इसे प्रयोग के तौर पर शुरू किया जा रहा है। फिर पिछड़ सकता है Bihar विश्वविद्यालय। बीते कई सालों से Bihar विश्वविद्यालय की पिछड़ती रफ्तार जारी है। हालांकि इस बार उम्मीद थी कि Bihar विश्वविद्यालय अपनी पिछड़ती हुई रफ्तार को रोकेगा, लेकिन इस बार भी ऐसा होता नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि मिली जानकारी के अनुसार बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर Bihar विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर का अकेडमिक कैलेंडर के साथ रिसर्च कैलेंडर भी पीछे हो गया है। यहाँ लंबे समय से शोध कार्य नहीं हो रहे हैं। इसका असर अगले नैक मूल्यांकन की ग्रेडिंग पर पड़ेगा। विश्वविद्यालय इस ग्रेडिंग में पिछड़ सकता है। जानकारों की माने तो अगर विश्वविद्यालय को नैक में ग्रेडिंग सुधारनी है तो रिसर्च को आगे ले जाना होगा। रिसर्च में पीछे होने पर ए ग्रेड कभी नहीं मिलेगा। Bihar विश्वविद्यालय नैक की तैयारी में जोर शोर से जुट भी गया है। Bihar विधान परिषद चुनाव के लिए भाजपा बना रही है अपनी रणनीति। पंचायत चुनाव के बाद अब Bihar में विधान परिषद चुनाव के लिए बिसात बिछनी शुरू हो गई है, क्योंकि Bihar के लगभग सभी राजनीतिक दल जोर शोर से Bihar विधान परिषद चुनाव में अपनी जोर आजमाइश लगाने में अभी से ही जुट गए हैं। इसी कड़ी में खबर यही आई है कि जल्द ही भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल और उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद दिल्ली में पार्टी शीर्ष नेतृत्व को रिपोर्ट करेंगे। इसके साथ ही भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने शनिवार को विधान परिषद चुनाव को लेकर पार्टी के कोर ग्रुप की बैठक बुलाई है। संगठन नेताओं के अनुसार कोर ग्रुप की बैठक के बाद पार्टी संभावित प्रत्याशियों के नाम पर विचार विमर्श के बाद केंद्रीय नेतृत्व को प्रत्याशियों के नाम की सिफारिश करेगी। उम्मीद है कि भाजपा उन सभी सीटों पर अपने उम्मीदवारों को उतारेगी जहां से पार्टी ने पिछली बार जीत दर्ज की है। विपक्षी दलों ने Bihar के नकारात्मक पक्ष को उजागर करने की उठाई मांग। Bihar में शराबबंदी सफल रही है या विफल, इसको लेकर Bihar सरकार जल्द ही सर्वे करवाने वाली है, जिससे यह पता लग सकेगा कि आखिर Bihar में शराबबंदी के फैसले के बाद क्या क्या प्रभाव पड़ा है, जिसके तहत ही महिलाओं की स्थिति में सुधार, लोगों के जीवन शैली में बदलाव, पारिवारिक खर्चे की स्थिति, शराब पीने वाले परिवार के निर्णय लेने की क्षमता में बदलाव, खान पान के तरीके में बदलाव, स्वास्थ्य पर कितना असर, शिक्षा में कितना बदलाव और महिला हिंसा में कितनी कमी आई, इस पर निर्णय होगा। जिसके बाद यह विपक्षी दलों की तरफ से भी एक अनोखी मांग उठाई गई है। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा कि अच्छी बात है कि सरकार सर्वे करा रही है, लेकिन सर्वे समग्रता से होनी चाहिए। सरकार को दोनों पक्षों को जानने की कोशिश करनी चाहिए। शराबबंदी के नकारात्मक और सकारात्मक दोनों पक्षों का सर्वे किया जाना चाहिए। 24 घंटे में तीन लाख के पार हुआ संक्रमितों का आंकड़ा। Bihar में भले ही कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी हो, लेकिन देश भर में कोरोना के रिकॉर्ड तोड़ मामले सामने आ रहे हैं। बीते दिन के पिछले 24 घंटे की बात करें तो कोरोना के रिकॉर्ड तीन लाख सत्रह हजार पांच सौ बत्तीस नए कोविड नाइन्टीन केस सामने आए हैं। वहीं साप्ताहिक संक्रमण दर सोलह दशमलव शून्य छह फीसदी है। बुधवार को दो लाख बयासी हजार नौ सौ सत्तर लाख केस दर्ज हुए थे।
वहीं इस दौरान चार सौ इक्यानवे लोगों की जान चली गई है, जबकि दो लाख तेईस हजार नौ सौ नब्बे मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। एक दिन में चार सौ इकतालीस मरीजों के संक्रमण के चलते जान गई है। वहीं ऐसे आठ महीने बाद देखने को मिला है कि चार सौ इक्यानवे लोगों ने कोरोना से जान भी गंवाई है। वहीं अब फिलहाल देश में उन्नीस लाख चौबीस हजार इक्यावन मरीज का कोरोना का इलाज चल रहा है। आजादी के अमृत महोत्सव से स्वर्णिम भारत कार्यक्रम को पीएम मोदी ने किया संबोधित। आजादी के अमृत महोत्सव से स्वर्णिम भारत कार्यक्रम का संबोधन आज पीएम मोदी ने किया। इस दौरान ही पीएम मोदी ने कहा कि हमारे और राष्ट्र के सपने एक है, एक नया सवेरा होने वाला है। जब संकल्प से साधना जुड़ी हो तो कालखंड बनना तय है। उन्होंने कहा कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास देश का मूल मंत्र है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि ब्रह्मकुमारी मुख्यालय से बड़े अभियान की शुरुआत हुई है। इसके तहत देश भर में पंद्रह हजार कार्यक्रम होंगे। कितना भी अंधेरा छाए, भारत मूल स्वभाव नहीं छोड़ता। पीएम मोदी ने कहा कि आज करोड़ों भारतवासी स्वर्णिम भारत की आधारशिला रख रहे हैं। हमारी प्रगति राष्ट्र की प्रगति में निहित है। राष्ट्र का अस्तित्व हमसे है और राष्ट्र से ही हमारा अस्तित्व है। हम एक ऐसे भारत को उभरते हुए देख रहे हैं जिसकी सोच और अप्रोच नई है और जिसके निर्णय प्रगतिशील है। पीएम मोदी ने कहा कि भारत गर्मी, भारत गार्गी, मैत्री और अनुसुईया का देश है। कप्तान केएल राहुल ने बताई हार की वजह। भारत बनाम साउथ अफ्रीका के खिलाफ बीते दिन खेले गए पहले वनडे मुकाबले में भारतीय टीम को साउथ अफ्रीका के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा, जिसके बाद ही अब कप्तान केएल राहुल ने हार की वजहों पर अपनी बात कही है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि ये एक अच्छा मैच था और इसमें सीखने के लिए बहुत कुछ है। हमने वास्तव में अच्छी शुरुआत की, लेकिन बीच में विकेट नहीं ले सके। हम आगे देखना चाहेंगे कि बीच के ओवर में हम किस तरह से विकेट हासिल करते हैं और विरोधी टीम को रोकते हैं। हमारे मध्यक्रम के बल्लेबाज नहीं चल सके। हालांकि हम मैच के पहले बीस पच्चीस ओवर तक बराबरी पर थे। मैंने सोचा था कि हम इस टारगेट का आसानी से पीछा कर लेंगे, लेकिन दक्षिण अफ्रीका ने वास्तव में अच्छी गेंदबाजी की और अहम मौकों पर विकेट हासिल किए। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सुमन विकास, शिवशंकर रॉय, मुस्कान दीवानी, प्रिया रॉय, सुनील कुमार, सुबोध प्रसाद सिंह, यास्मिन बनो, सत्यम कुमार, अखिलेश यादव, कृष्णा कुमार, कुश कुमार यादव, शंकर मुखिया, अरिश आलम, नरेश कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बीते दिन पहले वनडे मैच में भारतीय टीम को मिली हार का अहम कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।